नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम विपक्ष करेंगे। विपक्षी पार्टियां आखिरकार क्या टूट रही हैं और विपक्षी पार्टियां अगर टूट रही हैं तो 2024 के लोकसभा चुनाव पर इसका क्या असर पड़ेगा। दरअसल मौजूदा समय के अंदर कांग्रेस पार्टी जहां आगामी समय के चुनावों को जीतने के लिए लगातार ताबड़तोड़ तरीके से कोशिश कर रही है, वहीं दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने एक अलग फ्रंट बनाने की कोशिश की थी, एक अलग विपक्ष बनाने की कोशिश की थी, लेकिन वो कोशिश विफल साबित हुई है। जी हाँ, ममता बनर्जी ने एक अलग फ्रंट बनाने का जो प्रयास किया था, बिना कांग्रेस के वो होता नजर नहीं आया है। ऐसे में ममता बनर्जी ने सीधे तौर पर अब अपनी हार मानना ही सही समझा है। ममता बनर्जी को ऐसा लग रहा था कि वो 2024 में बड़ा चेहरा बन सकती हैं विपक्ष की तरफ से, लेकिन चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने पहले ही इस बात का ऐलान कर दिया था कि बिना कांग्रेस पार्टी के विपक्ष मजबूत नहीं हो सकता, बिना कांग्रेस पार्टी के विपक्ष आगे नहीं चल सकता। और यही वजह है कि आज मौजूदा समय के अंदर जिस तरह के हालात देखे जा रहे हैं, वो सीधे तौर पर यह इशारा कर रहे हैं कि सोनिया गांधी के आगे ममता बनर्जी ने घुटने टेक दिए। भले ही पश्चिम बंगाल की विधानसभा चुनाव में ममता बनर्जी ने शानदार जीत हासिल की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि विपक्ष में 2024 के चुनाव से पहले वो बड़ा चेहरा बनकर सामने आए। तो फिलहाल ममता बनर्जी जो सोनिया गांधी से अलग चल रही थी, उन्होंने न सिर्फ सोनिया गांधी के आगे हार स्वीकार की है, बल्कि कांग्रेस की तरफ उनका रुख दिखता नजर आ रहा है। माना जा रहा है कि 2024 के, अ, लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष जो अभी तक टूट रहा था, विपक्षी पार्टियां जो अभी तक धराशाही होती नजर आ रही थी, यही विपक्षी पार्टी अब एकजुट हो रही है। ये विपक्ष एकजुट होकर 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी को कड़ी टक्कर देने का मन बना रहा है। लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या विपक्षी पार्टियां मोदी सरकार को कड़ी चुनौती दे पाएंगी? क्या विपक्षी पार्टियां मोदी सरकार के सामने बड़ी मुश्किलें खड़ी कर पाएंगी? हालांकि फिलहाल जिस तरह के हालात देखे जा रहे हैं, उसे देखकर साफ तौर पर यह माना जा रहा है कि शायद अगर विपक्ष एकजुटता होकर काम करेगा, विपक्ष एकजुट होकर बड़े कदम उठाएगा, तो शायद बीजेपी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दरअसल चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर का जिक्र मैंने किया था, वो इसलिए क्योंकि चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर जो ये कह रहे थे कि अगर विपक्ष मजबूती के साथ काम करेगा तो शायद बीजेपी के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। यूपी विधानसभा चुनाव के समय देखने को मिला कि बीजेपी वो टारगेट नहीं पूरा कर पाए जिस टारगेट को पूरा करना था, यानी कि 300 का आंकड़ा बीजेपी पार करने की कोशिश तो कर रही थी, लेकिन वो कोशिश नाकामयाब साबित हुई। इसी ही देखकर प्रशांत किशोर कह रहे हैं विपक्ष न सिर्फ उत्तर प्रदेश में मजबूत हुआ है बल्कि देश में धीरे-धीरे मजबूत होता नजर आ रहा है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।